गैस, अपच और कब्ज की समस्या आजकल बेहद आम हो गई है। आजकल अधिकतर लोग गैस की समस्या से परेशान रहते हैं। गैस बनने पर पेट दर्द, पेट में जलन, पेट में ऐंठन आदि समस्याओं से दो चार होना ही पड़ता है। लेकिन कई बार गैस सिर या छाती तक पहुँच जाती है और फंस जाती है। ऐसे में आपको छाती या सिर में भी दर्द महसूस हो सकता है। इस वीडियो में हम आपको छाती में बनने वाले गैस को निकालने के कुछ उपायों के बारे में बताएंगे, तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें और हमारे साथ बने रहें। हम सबसे पहले बात करते हैं अजवाइन की। अजवाइन पाचन के लिए एक बेहतरीन घरेलू उपाय साबित हो सकता है। अगर आपको छाती में गैस की वजह से जलन या दर्द हो रहा है तो इस स्थिति में आप अजवाइन का सेवन कर सकते हैं। अजवाइन का चूर्ण, चाय या काढ़ा गैस को निकालने में असरदार साबित हो सकता है। अब हम बात करते हैं सौंफ की। अजवाइन की तरह ही सौंफ भी पाचन को बेहतर बनाने में मदद करता है। अगर आपको छाती में जलन या दर्द हो रहा है, साथ ही गैस भी निकल रही है, तो आप सौंफ का सेवन कर सकते हैं। सौंफ खाने से छाती और पेट की गैस आसानी से निकल सकती है। आप सौंफ का पानी, चाय और काढ़ा बनाकर पी सकते हैं। इसके साथ ही सौंफ को चबाकर भी खाया जा सकता है। अब हम बात करते हैं अदरक की। छाती में फंसे हुए गैस को निकालने के लिए अदरक का सेवन भी किया जा सकता है। अदरक छाती के गैस को निकालने में काफ़ी असरदार साबित हो सकता है। दरअसल अदरक खाने से पाचन को बढ़ावा मिलता है। आप अदरक का सेवन चाय, काढ़ा आदि के रूप में कर सकते हैं। आप चाहे तो अदरक को सब्जी या दाल में मिलाकर भी ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं नींबू पानी की। नींबू पानी डाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छा होता है। अगर आपकी छाती में गैस फंस गई है तो नींबू पानी का सेवन कर सकते हैं। इसके लिए आप एक गिलास गुनगुना पानी लें, इसमें एक नींबू निचोड़ें और काला नमक डालकर पी लें। गर्म पानी में नींबू डालकर पीने से गैस से छुटकारा मिल सकता है, साथ ही छाती की जलन भी शांत होती है। अब हम बात करते हैं इलायची की। अधिकतर लोग अपने खाने में इलायची का इस्तेमाल ज़रूर करते हैं। अगर आपको छाती या पेट में गैस बनी है, इसकी वजह से आपको दर्द और जलन महसूस हो रही है, तो आप इलायची का सेवन कर सकते हैं। इसके लिए आप इलायची का पानी पी सकते हैं। आप एक गिलास पानी में इलायची उबाल लें और इस पानी को छान कर पी लें। इससे आपकी छाती और पेट में मौजूद गैस आसानी से निकल जाएगी और आपको काफ़ी आराम मिलेगा। अगर आपकी छाती में गैस फंस गई है, इसकी वजह से आपको जलन और दर्द महसूस हो रही है, तो आप नींबू पानी, अजवाइन, अदरक, इलायची और सौंफ का सेवन कर सकते हैं। अगर लंबे समय तक गैस की समस्या है तो आप तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें।
आज की वीडियो में बस इतना ही। हमें उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें।